हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल एजुकेशन विद Gaurav में। और दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, uttrakhand lecturer chemistry के लिए हम तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, और उसी सीरीज़ में मैं आपके बीच में अभी इससे पहले जो है हमने एस ब्लॉक के जो एलिमेंट्स हैं वो डिस्कस किए थे, और उससे पहले हमने ऑक्सीडेशन रिडक्शन वाला जो चैप्टर था वो डिस्कस किया था, लेकिन उससे संबंधित जो practice set है वो डिस्कस नहीं किया था। तो आज उसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है हम डिस्कस करेंगे, तो आप लोग बने रहिए लास्ट तक। और सॉरी यार, थोड़ा लेट हो जा रहा है वीडियो डालने में, क्योंकि कुछ मैंने बताया कुछ पर्सनल प्रॉब्लम है इस वजह से, लेकिन अब से मैं डाल कोशिश करूँगा मैं रेगुलर वीडियो अपलोड करूँ। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। तो जैसे कि मैंने बात की, आज हम practice set करने वाले हैं ऑक्सीडेशन रिडक्शन वाले जो चैप्टर है उसके बेसिस पे। ओके, तो देखिए पहला ही क्वेश्चन है यहाँ पर, what is the oxidation number of C L in B A C L O three twice. तो ऑक्सीडेशन नंबर निकालना हम सबने सीखा है, कैसे निकालते हैं। जिस जिस नंबर जिसका निकालना होता है उसको हम एक्स मान लेते हैं और बाकी के ऑक्सीडेशन नंबर को हम निकाल लेते हैं। अब जैसे यहाँ पर B A C L O three two का होल ट्वाइस, सॉरी इसका बोलना है यहाँ पर सी एल का निकालने को, तो सी एल जो इसका निकालने को बोला उसको एक्स मान लो, ठीक है ना, और बाकी अगल बगल वालों का हम कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे ये बेरियम है तो बेरियम आपके सेकंड ग्रुप में आते हैं, ये आपके प्लस टू जो है ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, प्लस यहाँ पर सी एल है तो एक्स आ जाएगा, है ना, और फिर यहाँ पर प्लस करके ऑक्सीजन का कितना होता है, माइनस टू शो करती है जनरली, तो तीन ऑक्सीजन है और टोटल माइनस टू है और बाहर से ट्वाइस लगा हुआ है, इसका मतलब टोटल सिक्स हो गया और इन टू उसका माइनस टू से कर दीजिए, क्योंकि minus two oxidation state show करिए, और इक्वल टू ज़ीरो क्योंकि चार्ज कुछ भी नहीं है। तो जब ये कैलकुलेट करेंगे तो कितना हो गया, छः बारह हो गया, और बारह ये दो इधर जाएगा तो दस हो जाएगा, है ना। तो इस तरीके से, हाँ ठीक है, ये यहाँ पर क्योंकि ये ट्वाइस था दोस्तों, सी एल ओ थ्री का ट्वाइस था, इसलिए ये टू एक्स होगा, एक्स नहीं होगा, तो इस वजह से फिर टू एक्स इक्वल टू हो जाएगा ten and x equal to ten by two, यानी कि फाइव। तो इसका मतलब यहाँ पर जो फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो प्लस फाइव जो है शो करेगा, तो यहाँ पर फर्स्ट राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखिए, the oxidation state of oxygen and sulphur in O F two and H two S O five are respectively. तो ये हम आसानी से बता सकते हैं। ऑक्सीजन पहले वाले में देखिए ओ एफ टू ऑक्सीजन, तो भाई जितनी फ्लोरीन पे जो है नेगेटिव होगा उतना ही ऑक्सीजन दिखाएगा, क्योंकि एक ऑक्सीजन को अगर हम एक्स मान लें तो एफ जो है वो कितना होता है, एक नेगेटिव होता है, तो दो जो है एफ यानी कि दो नेगेटिव, और वो दूसरी साइड जाके जो है वो प्लस हो जाएगा, इसका मतलब इसकी तो हो गई प्लस टू, ओके। और यहाँ पर देखिए H two S O five, अब ये जो देखने पे ये इसमें थोड़ा सा आ, ये स्ट्रक्चर थोड़ा एक एक्सेप्शन है दोस्तों, क्योंकि अगर मैं इसको डायरेक्ट निकालूं, अगर मैं इसको डायरेक्ट निकालूं तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे S मतलब यहाँ पर सल्फ़र की निकालनी है तो सल्फ़र को X मानना पड़ेगा और two X, two into one, hydrogen का वन होता है तो वन हो गया, ठीक है, प्लस एक्स हो गया और, और ये हो गया दस हो गया, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पर x बराबर होगा दस माइनस दो यानी छः आठ, यानी प्लस एट हो रही है अगर हम इसको निकाल रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में इसकी प्लस एट नहीं होती है, ठीक है। तो इसका जो ऑक्सीडेशन नंबर है दोस्तों वो थोड़ा हमें स्ट्रक्चर के माध्यम से समझना पड़ेगा, क्योंकि जो ये H two S O five का जो स्ट्रक्चर होता है इसमें एक परऑक्साइड बॉन्ड प्रेजेंट होगा इस इस प्रकार से। स्ट्रक्चर अगर हम इसका बनाएंगे तो कैसे बनेगा, सल्फर, ठीक है, और इसके साथ जो है एक ये आ जाएगा और बाकी दो ऑक्सीजन इस प्रकार से आ जाएंगे, बाकी ये H यहाँ से लग जाएगा और टोटल फाइव है ना, तो एक, हम्म, दो तीन चार पाँच, ठीक है, ये ओ OH यहाँ से आ जाएगा, कितना हो गया, एच, एच टू हो गया और एस ओ फोर हो गया, ओ फाइव हो गया, ठीक है, दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप देख सकते हैं कि जो ये वाले बॉन्ड होते हैं यहाँ पर इस तरीके से पाए गए पेरोक्साइड बॉन्ड, इनमें जो है ऑक्सीजन की जो स्टेट है वो माइनस टू ना होकर क्या होती है, माइनस वन होती है, यानी कि ये दो जो ऑक्सीजन है इन पर माइनस वन होती है, बाकी के जो होंगे ये रेस्ट ऑफ तीन इन पे माइनस टू ही होगी। तो इस वजह से जो है इसका जो कैलकुलेशन है वो थोड़ा अलग हो जाता है। कैसे, जो टू इंटू वन है वो तो रहेगा ही रहेगा, मतलब जो हाइड्रोजन है वो तो वैसा है सेम। अब यहाँ पर देखिए जो एक्स है, ये एक्स हो गया और प्लस करके हम क्या करेंगे, तीन जो हमारे ऑक्सीजन थे उनको तो माइनस टू पे लेंगे, मैंने बताया था, और जो परऑक्साइड वाले हैं टू, यानी कि दो जो ऑक्सीजन परऑक्साइड वाले हैं उनकी माइनस वन लेंगे। तो इस तरीके से ये टोटल जीरो के बराबर होगा। अब देखिए यहाँ पर सिक्स हो गया और ये कितना हो गया सिक्स, ये प्लस टू था, सिक्स टू एट हो गया, लेकिन अगेन जब इसमें से टू ये माइनस का हो जाएगा तो टू माइनस करके हो जाएगा माइनस के सिक्स और उधर जाके हो जाएगा प्लस के सिक्स, यानी कि एक्स हो गया प्लस के सिक्स। तो एक्चुअल स्टेट जो है इसकी जो है H two S O five की जो है वो प्लस के सिक्स हो जाएगी, ठीक है। तो इसका मतलब पहले की होगी आपकी प्लस टू, दूसरी की होगी प्लस सिक्स। अब देखिए किसकी हो रही है इसमें, ऑप्शन फर्स्ट ही यहाँ पर राइट आंसर है, प्लस टू और प्लस सिक्स, ठीक है। तो I hope आप इस तरीके से कुछ एक्सेप्शन जो स्ट्रक्चर होते हैं इनको भी ज़रूर याद रखेंगे ताकि इनके अंदर जो ऑक्सीडेशन स्टेट है उसको स्ट्रक्चर के माध्यम से समझा जा सके, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, ये देखिए कुछ इस प्रकार से हम इसको करेंगे दोस्तों। यहाँ पर जो वो वाले ऑक्सीजन होंगे जो तीन ऑक्सीजन वो तो माइनस टू पे हैं, लेकिन जो परोक्साइड वाले दो ऑक्सीजन हैं वो माइनस वन पे हैं, इस वजह से इसकी थोड़ा चेंज हो जाती है। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, the oxidation state of iron in the complex ion F E H two O five N O two positive and दो कॉम्प्लेक्स दे रखे हैं आपके पास, एफ ई सी एन का five N O two negative. दोस्तों ये एक जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड वाला चैप्टर है हमारा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, उससे जो है ये रिलेटेड है, वो अभी हमने पढ़ा नहीं है, ठीक है। तो जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड वाला चैप्टर है उसमें हम नोमेनक्लेचर को देखेंगे इनके, लेकिन फिलहाल के लिए आप इतना समझ लीजिए कि जो ये एच टू ओ होते हैं यहाँ पर, ये और ये ये लीगेंड्स कहलाते हैं। तो लीगेंड यहाँ पर जो एच टू ओ जो है वो एक न्यूट्रल लीगेंड होता है, इसलिए इसका ज़ीरो होता है, ठीक है। तो इसका मतलब इसका जब जीरो हो जाएगा और इसका एन ओ जो है ये भी एक न्यूट्रल लिगेंड है, इसका भी जीरो हो जाएगा। तो ये पाँच इंटू ये जीरो हो गया और ये भी जीरो हो गया, तो ये टोटल जीरो हो गया। तो यहाँ पर आपके पास केवल जो है वो प्लस टू ही बचेगा, क्योंकि टोटल जो है ये प्लस टू के बराबर है। तो यहाँ पर जो एफ ई है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो गई, प्लस टू। और इस वाले में देखिए एफ ई सी एन का whole five N O two negative, तो एफ ई को हमने एक्स माना और उसके बाद एफ फाइव जो है सी एन का माइनस वन होता है, तो फाइव इंटू माइनस वन हो जाएगा और प्लस के one into zero N O का ज़ीरो हो गया, तो ये ज़ीरो ही हो गया। तो इसका मतलब ये हो गया माइनस फाइव और उधर जाके जाए, हाँ टोटल में टू नेगेटिव भी है इसका, ठीक है, टोटल टू नेगेटिव के बराबर था। तो ये माइनस का जो फाइव है ये उधर जाके हो जाएगा प्लस का फाइव और उधर ऑलरेडी माइनस का टू है, तो माइनस का टू और प्लस का फाइव हो जाएगा प्लस के थ्री। तो इसका मतलब यहाँ पर इसकी तो हो गई आपकी फर्स्ट वाले की प्लस टू और सेकंड वाले की होगी प्लस थ्री। तो किसमें है आंसर राइट, ये हो गया आपका डी वाला, ठीक है ना, प्लस थ्री और प्लस फोर। इस तरीके से दोस्तों आप समझ सकते हैं इसको आसानी से। जो एच टू और एन टू न्यूट्रल लिगेंड होने के कारण उनका तो ज़ीरो हो जाएगा, इसलिए प्लस टू के बराबर होगा। और सेकंड वाले की आप देख सकते हैं कि जो पाँच सी एन है उनका माइनस वन लेते हैं, इस वजह से ये माइनस फाइव हुआ और उधर जाके प्लस फाइव होके प्लस थ्री ये आ गया है, ठीक है। इस तरीके से निकालना होता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, The oxidation state of nickel is highest in which of complex. देखिए इन ये चार कॉम्प्लेक्स आपके पास बता रखे हैं। अब इनमें से हम चारों की जब निकालेंगे तभी हमें पता चलेगा कि कौन सी हाईएस्ट होगी। अब इसके लिए हम क्या करेंगे, हम कुछ चीज़ें समझ, हमें बेसिकली समझ लेनी चाहिए। जैसे कि सी ओ है, ये एक न्यूट्रल लिगेंड होता है, न्यूट्रल लिगेंड का हमेशा जीरो होता है। तो जब ये जीरो हो गया तो इसका मतलब ये तो सबसे कम हो गया, तो पहला वाला तो बाहर हो गया। अब सेकंड वाले को देखिए, N I K two N I F six, अगर हम इसको तोड़ें तो ये क्या हो जाएगा, के टू पॉजिटिव और एन आई एफ सिक्स का टू नेगेटिव होगा, है ना। तो इसका मतलब टोटल टू नेगेटिव के बराबर है। और निकिल का अगर हम एक्स मान लें और आई जो एफ है यानी फ्लोरीन है उसके माइनस सिक्स होगा, है ना, यही होगा। देखिए निकिल को अगर हम एक्स मान लें और जो छः फ्लोरीन है उनका माइनस वन होगा और बाकी ये टोटल किसके बराबर होगा, माइनस टू के बराबर होगा, क्योंकि ये के टू जो है पॉजिटिव है तो उतना ही माइनस भी होगा। ये इधर चला जाएगा तो आपका ये माइनस के प्लस हो जाएगा, तो माइनस टू और प्लस सिक्स कितना रह जाएगा, प्लस फोर। तो इसका मतलब प्लस फोर है इस सेकंड वाले की। थर्ड वाले की देखिए, थर्ड वाले में अगेन वही चीज़ हो रही है, क्योंकि यहाँ पर जो एक्वा कॉम्प्लेक्स है इसका जीरो हो गया तो ये टोटल जीरो हो जाएगा, क्योंकि ये मल्टीप्लिकेशन में है। ये वाला जो एक्वा कॉम्प्लेक्स है अमोनिया का, ये वाला इसका जीरो होता है, ये न्यूट्रल लिगेंड के अंदर आता है, तो ये जीरो हो गया, ये इंटू करके जीरो हो गया, तो इसका टोटल हमारे पास आ जाएगा, क्योंकि हाँ ये टू है ना, तो इसलिए टोटल टू के बराबर होगा, तो इसलिए एक्स की जो वैल्यू है इसमें प्लस टू आएगी, क्योंकि जो दूसरी साइड इसमें टोटल पावर बची हुई है वो दो ही बची हुई है। ऐसे डी वाले में देखिए K four N I C N six, तो एन आई को एक्स मान लें अगर निकिल को, तो सी एन सिक्स यानी कि प्लस के सिक्स जाएगा, है ना, क्योंकि सी एन एक सी एन का क्या होता है माइनस वन होता है, दूसरी साइड जाएगा तो प्लस के सिक्स हो जाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा अच्छा नहीं नहीं यहाँ पर क्योंकि कॉम्प्लेक्स के बाहर के फोर भी है ना, देखिए ये के फोर भी है, तो इसका मतलब ये क्या होगा, अगर हम इसको आयंस में तोड़ेंगे सबसे पहले तो ये होगा निकिल सी एन सिक्स और फोर नेगेटिव, है ना, क्योंकि ये फोर पॉजिटिव था। तो अब हम करेंगे अगर तो ये हो जाएगा x plus six into minus one, और इधर जाके जो माइनस फोर है वो भी लिखेंगे ना, तो माइनस के सिक्स उधर जाके हो जाएगा आपका प्लस के सिक्स, और माइनस के फोर और प्लस के सिक्स यानी कि प्लस के टू।
तो ये इसकी हो गई प्लस की टू। ओके, तो इसकी हो गई प्लस की टू, इसकी भी प्लस की टू हो गई, और इस बी वाले की थी हमारी प्लस की कितनी आ रही थी, प्लस की फोर, और इसकी तो जीरो थी। तो इसका मतलब सबसे ज़्यादा किसकी है, बी वाले की है। ओके, तो इस तरीके से हमें चारों जो ऑक्सीडेशन नंबर है वो निकालने आने चाहिए। ये हम पढ़ेंगे जब कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पढ़ेंगे, उनमें ये कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का पढ़ेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, equivalent weight of K M N O four in neutral और स्लाइटली अल्कलाइन मीडियम। तो ये हम पढ़ चुके हैं, हमने देखा था कि जो इक्विवेलेंट वेट है किसी मॉलिक्यूल का वो कैसे निकालते हैं, उसका जो मॉलिक्यूलर वेट है वो upon total number of oxidation में कितना चेंज आया है ड्यूरिंग रिएक्शन। तो हमने इसकी रिएक्शन देखी भी थी दोस्तों कि जो एम एन ओ फोर है, K M N O four sorry, या M N O four negative कह लीजिए इसको, <coughs> ये न्यूट्रल या स्लाइटली जो एल्कलाइन मीडियम होता है उसमें इसके अंदर जो है आप जानते हैं कि वो रिएक्शन के अंदर हमने देखा था कि के एम एन ओ फोर जो है वो किस तरीके से चेंज होके एम एन ओ टू में चेंज हो रहा था, है ना। के एम एन ओ फोर जो है वो चेंज हो रहा था एम एन ओ टू में, और जब ऐसा होगा तो आप देख सकते हैं कि के एम एन ओ फोर के अंदर जो है वो प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट है और एम एन ओ टू के अंदर प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट होती है एम एन की। तो इस तरीके से टोटल आपके पास तीन का चेंज आता है ऑक्सीडेशन स्टेट में। बस तो हमें वही निकालना होता है कि कितने की गिरावट है। देखिए यहाँ पर जो के एम एन ओ फोर है उसका आपको मॉलिक्यूलर वेट जो है चाहे आप कैलकुलेट कर लीजिए, चाहे इसको हमेशा के लिए याद रख लीजिए, वन फिफ्टी एट होता है इसका मॉलिक्यूलर वेट। ओके, और हमारे पास जो total number of oxidation state में कमी आई है वो तीन की आई है, तो इसलिए ये अपॉन थ्री करेंगे तो ये आपका कितना आ जाएगा, तीन पंजे पंद्रह और तीन दूनी छः, लगभग फिफ्टी टू पॉइंट समथिंग आ जाएगा। तो ये देखिए सी वाला ही इसमें राइट आंसर हो रहा है। तो सिंपल सी बात है, हमें क्या करना है, आपके जो आपका मॉलिक्यूलर वेट है upon total number of change in oxidation state, और इसके लिए जो है हमें पता होना चाहिए कि ये एल्कलाइन या न्यूट्रल जो एल्कलाइन मीडियम है उसमें किस प्रकार से रिएक्शन शो करता है, यानी कि के एम एन ओ फोर चेंज होकर किस में चेंज होता है। जैसे कि यहाँ पर जो के एम एन ओ फोर है वो एम एन ओ टू में चेंज होता है इन न्यूट्रल एल्कलाइन मीडियम, ये हमने पहले भी डिस्कस किया था। नेक्स्ट देखिए, in strong alkaline solution the equivalent weight of K M N O four, यहाँ पर अगेन वही क्वेश्चन आ गया लेकिन थोड़ा घुमाकर बात करी गई है। One by fourth of its molecular weight, one by third of its molecular weight equal to molecular weight और one by two of its molecular weight. तो अगेन हमने बात की कि किस प्रकार से हम मॉलिक्यूलर वेट को निकालेंगे।
इक्विवेलेंट वेट को निकालेंगे, सॉरी, तो ये आपके पास मोलर मास कितना जो मॉलिक्यूलर मास है अपॉन टोटल कमी कितनी आई है, है ना। तो अभी हमने बात की कि जो के एम एन ओ फोर है वो चेंज होता है किसके अंदर, एम एन ओ टू के अंदर, और जो चेंज आता है वो कितने का आता है, सात एम एन की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस सेवन से गिरकर किसमें, प्लस थ्री में जाती है एम एन ओ टू में। तो इसका मतलब टोटल तीन का जो है तो प्लस फोर में जाती है, टोटल तीन का जो है चेंज आता है। टोटल तीन का जब चेंज आएगा तो आप जब हम इक्विवेलेंट वेट निकालेंगे तो इक्विवेलेंट वेट हमारे पास मैंने बात की थी अभी अभी इसकी वन फिफ्टी एट होती है, और उसका क्या करना पड़ेगा, वन अपॉन थ्री करना पड़ेगा, इसका मतलब उसका वन बाई थ्री करना पड़ेगा। तो वो इसका मतलब जो सेकंड वाला है वो सही है, है ना। वही बात घुमाकर पूछी गई है, बस जो ऊपर वाला क्वेश्चन था कि वो उसके मॉलिक्यूलर वेट का कितना होगा, तो उसका वन बाई थ्री होगा, है ना। देखिए यहाँ पर देखिए जो के एम एन ओ फोर है वो जब टूटेगा तो वो कुछ इस प्रकार से टूटता है, K M N O four change into M N O two और K O H plus three nascent oxygen निकलती है यहाँ पर इन स्ट्रॉन्ग एस बेसिक मीडियम, है ना, एल्कलाइन मीडियम या बेसिक मीडियम जो भी कहिए आप। तो यहाँ पर चेंज कितने का आएगा, प्लस थ्री का जो है चेंज आया, क्योंकि प्लस सेवन से प्लस फोर में गया, यहाँ पर प्लस फोर प्लस सेवन थी और यहाँ पर प्लस फोर थी। मॉलिक जो आपका इक्विवेलेंट वेट है वो कितना होता है, मो, मोलर मास अपॉन आपके पास चेंज इन ऑक्सीडेशन स्टेट, तो वो तीन का चेंज आया, मॉलिक्यूलर मास 158 होता है। इसका मतलब जो मॉलिक्यूलर मास है उसका वन बाई थ्री करना पड़ा, तो वही वो पूछ रहा है क्वेश्चन के अंदर कि कितना करना पड़ेगा, वन बाई थ्री करना पड़ेगा। बी है यहाँ पर राइट आंसर, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगेन अगला क्वेश्चन है, the molecular weight of oxalic acid is M, its equivalent weight will be. तो यहाँ पर अगेन हमें निकालना है कि अगर मॉलिक्यूलर वेट देखा है तो इक्विवेलेंट वेट कितना होगा। तो दोस्तों हम जानते हैं हमें एसिड और बेस के भी रिएक्शन देखनी पड़ेगी। यहाँ पर बात हो रही है ऑक्सैलिक एसिड की, तो जो एसिड होता है उसकी जो इक्विवेलेंट वेट होता है वो क्या होता है, जो उसका मॉलिक्यूलर वेट अपॉन बेसिसिटी, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि अगर कोई एसिड है तो उसका अगर इक्विवेलेंट वेट निकालना है तो वो क्या होगा, मॉलिक्यूलर उसका वेट अपॉन बेसिसिटी, बेसिसिटी, ठीक है। तो बेसिसिटी कैसे निकालेंगे, बेसिसिटी सिंपल सी बात है, कितना मतलब OH जो है वो <coughs> निकाल सकता है या कितने H पॉजिटिव जो आयन है वो रिमूव कर सकता है। जैसे कि आपका हम बात करें यहाँ पर रिएक्शन के अंदर वो बात कर रहा है ऑक्सैलिक एसिड की, तो ऑक्सैलिक एसिड को जो है हम किस प्रकार से लिख सकते हैं, सी ओ ओ एच और सी ओ ओ एच, ये ऐसे ही लिखा जाता है ऑक्सैलिक एसिड। तो यहाँ पर इसकी जो बेसिसिटी है वो कितनी होगी कि नंबर ऑफ हाइड्रोजन जो है वो कितने ये रिमूव कर पाएगा इन एक्वस मीडियम या सोल्यूशन के अंदर। तो ये टोटल दो हाइड्रोजन जो है वो रिमूव करने की स्थिति में है, ठीक है, इसलिए इसकी बेसिसिटी टू हो गई, ठीक है। और जो आपका इक्विवेलेंट वेट होता है वो क्या होता है, आपका अभी अभी बताया मैंने कि मॉलिक्यूलर वेट अपॉन बेसिसिटी, ठीक है। तो इसका मतलब जो मॉलिक्यूलर वेट एम कुछ भी होगा उसके अपॉन में हमें टू करना पड़ेगा, तो राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि जो इक्विवेलेंट वेट है वो मॉलिक्यूलर वेट अपॉन बेसिसिटी होता है, और जो ऑक्सैलिक एसिड है इसकी जो बेसिसिटी है वो टू होती है, इसलिए अपॉन में टू आएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए यहाँ पर match list first with list second. देखिए यहाँ पर हमारे पास जो टोटल चार जो हैं वो एलिमेंट दे रखे हैं सारे, ठीक है। ऑक्सो एसिड ऑफ फॉस्फोरस दे रखे हैं सारे, ठीक है, ऑक्सी एसिड ऑफ फॉस्फोरस, और हमें इनकी बेसिसिटी बतानी है। तो इनकी बेसिसिटी हम बता सकते हैं किसके बेसिस पर, कि इनके स्ट्रक्चर के, के अंदर कितने ओ एच जो हैं वो प्रेजेंट हैं। अब इसके लिए इन चारों इनके स्ट्रक्चर हमें पता होने ज़रूरी हैं दोस्तों। जैसे कि अगर हम बात करें, ऐसा हम नहीं बता सकते, जैसे H three P O four P O two है, इसका जो बेसिसिटी है वो वन है, ठीक है। अब ये कैसे होगा, जैसे स्ट्रक्चर को हम समझेंगे तब पता चलेगा। जैसे P और टोटल आपके पास दो ऑक्सीजन है, है ना। यहाँ पर एक तो इस प्रकार से डबल बॉन्ड से कनेक्ट होगा, एक जो है वो ओ एच इस प्रकार से कनेक्ट हो जाएगा, हो गया। और बचे कितने अब, थ्री है ना, तो ये हो जाएगा ये इस तरीके से, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पर जो स्ट्रक्चर है उसके अंदर ये ओ एच जो है वो कितने हैं, एक है, तो इसकी जो बेसिसिटी है वो वन हो जाएगी। ऐसे ही अगर हम H three P O four की बात करें, जब हम इसके स्ट्रक्चर को बनाएंगे तो वहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, जो एक ऑक्सीजन है वो तो ऐसे ही रहेगा डबल बॉन्ड से कनेक्टेड, बाकी के जो तीन ऑक्सीजन है इसके अंदर वो ओ एच वाले फॉर्म में रहेंगे, ओ एच वाले फॉर्म में। तो इसका मतलब यहाँ पर बेसिसिटी हो जाएगी तीन। ऐसी जो H three P O three, इसका जब हम स्ट्रक्चर बनाएंगे, यहाँ पर जो एक ऑक्सीजन है वो तो ऐसे ही रहेगा डबल बॉन्ड के साथ, और बाकी के जो दो ऑक्सीजन है वो ओ एच के साथ कनेक्ट रहेंगे, ओ एच ओ एच, ठीक है ना, समझ गए। तो इसका मतलब यहाँ पर दो हो जाएगी बेसिसिटी। और इस एच थ्री H four P two O six में भी इसी प्रकार से होगा कि जो एक ऑक्सीजन है वो डबल बॉन्ड से कनेक्ट रहेगा, देखिए जैसे ये है, और बाकी के जो बचे हुए हैं वो आपके उनमें चार जो हैं आपके ओ एच बॉन्ड से कनेक्ट रहेंगे, तो इसका इसकी जो है वो चार हो जाएगी। इन चारों के जो है डिफरेंट स्ट्रक्चर हैं ऑक्सी एसिड्स के, ठीक है, और इसके बेसिस पर ही इनकी बेसिसिटी तय होती है। तो इसका मतलब जो सबसे ज़्यादा जो बेसिक है इसमें जो आ, सबसे ज़्यादा बेसिसिटी का क्रम है वो कौन सा है, हाँ एच फोर ये ये वाला ही होगा, डी वाला, ठीक है। तो इसमें अब देखते हैं क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है। तो इसमें मैच द फॉलोइंग पूछा हुआ है। तो अगर हम इसको ध्यान से देखें, हाँ, तो ए का हमारे पास हो रहा था four, H three P O two का हमारे पास हो रही था वन, है ना, और क्योंकि एक एक ही जो है इसमें ओ एच बच रहा है, क्योंकि एक तो डबल बॉन्ड से कनेक्ट हो रहा ओ, तो इसका हो गया आपके पास फोर का, ए का फोर, और आपके पास बी का हो रहा है आपके पास सेकंड, ये हो गया, हाँ इसका तीन, क्योंकि एक डबल बॉन्ड ऑक्सीजन से कनेक्ट होने के बाद तीन जो है ओ एच बच रहे थे, तो बी का इसमें सेकंड हो गया। तो किस में हो रहा है ये, ए का फोर बी का सेकंड, तो ये आपके बी वाले में ही हो रहा है, इसलिए राइट आंसर सेकंड हो जाएगा। सी वाला भी सेम है, लेकिन उसके अंदर सी को देखते हैं, देखना पड़ेगा फिर सी को, सी का वन है या थ्री है। सी का आपके पास हाँ वन है, ठीक है, राइट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमें ये इन चारों के स्ट्रक्चर जो है याद रखने हैं, और जितने ओ एच जो है उसमें लगेंगे उसके हिसाब से उसकी बेसिसिटी तय हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, in strong alkaline medium the equivalent weight of K M N O four is, तो ये अभी हमने बात की, इक्विवेलेंट वेट जो है वो निकालना पड़ेगा स्ट्रॉन्ग एल्कलाइन। देखिए बेसिक मीडियम एल्कलाइन मीडियम हो गया एक ही बात है, और जो एसिडिक मीडियम न्यूट्रल मीडियम, इन तीनों ही प्रकार के मीडियम में जो है आपका कितने चेंज होता है इनके रिएक्शन के अंदर वो हमें याद होना चाहिए, क्योंकि हम इतनी इतना ज़्यादा एग्जाम के अंदर उसको लिखेंगे फिर उसके अंदर चेंज देखेंगे, ये इतना टाइम वहाँ पर नहीं वेस्ट कर सकते। तो ये जो स्ट्रॉन्ग एल्कलाइन मीडियम यहाँ पर दिया हुआ है, तो इसके अंदर ऑक्सीडेशन नंबर जो है के एम एन ओ फोर से अंदर से चेंज होके एम एन ओ फोर के अंदर आती है। इसका मतलब जो प्लस सेवन है वहाँ से प्लस सिक्स में ऑक्सीडेशन स्टेट में चेंज आता है।
प्लस सेवन से प्लस सिक्स में, तो इसका एक का चेंज आता है, एक की गिरावट आएगी तो जो नीचे है आपका इक्विवेलेंट वेट क्या होता है, molecular weight upon total oxidation number में चेंज, तो वो एक का ही आया है। और इक्विवेलेंट वेट कितना आता, कितना कैलकुलेट किया था दोस्तों हमने, वन फिफ्टी एट कैलकुलेट किया था के एम एन ओ फोर का, एक का चेंज आया तो एक का, एक से कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो वन फिफ्टी एट ही रहेगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर राइट आंसर आपका डी ऑप्शन हो जाएगा। निकाला कैसे, ये देखिए इस तरीके से ये चेंज होता है यहाँ पर के एम एन ओ फोर से ये K two M N O four यानी कि प्लस सेवन से प्लस सिक्स में चेंज होता है स्ट्रॉन्ग एल्कलाइन मीडियम के अंदर, ओके। और इसलिए जो है यहाँ पर केवल एक का चेंज हुआ है, इसलिए टोटल ऑक्सीडेशन नंबर में चेंज एक का है, तो one fifty by eight by one किया, ओके। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, in standardization of N A two S O three using K two C R two O seven the iodometry the equivalent weight of K two C R two O seven. तो K two C R two O seven का कह रहा कि जब N A two S two O three जो है वो K two C R two O seven में रिड्यूस होता है तो वहाँ पर क्या चेंज होता है, तो यहाँ पर के टू जो C R two O seven है दोस्तों ये चेंज हो जाता है एन। आप यहाँ पर इसकी सबसे पहले ऑक्सीडेशन स्टेट देखेंगे तो कितनी होगी यहाँ पर देखिए, कितनी हो रही है, प्लस सिक्स है ना। तो यहाँ पर ये प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में है, यहाँ पर सी आर यानी कि क्रोमियम, और इसकी जो चेंज होगी आपका ये जब चेंज होगा standardisation of N A two O three में N A two S two O three, तो यहाँ पर ये रिड्यूस हो जाएगा क्रोमियम थर्ड के अंदर, थ्री पॉजिटिव के अंदर, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पर जो टोटल सिक्स पॉजिटिव से थ्री पॉजिटिव पर आने में चेंज कितने का आएगा, ऑक्सीडेशन नंबर में अगर हम चेंज देखें तो टोटल, हाँ तो टोटल सिक्स का चेंज आपका दिख रहा है। यहाँ पर देखिए इसको, ये रिएक्शन कुछ इस प्रकार से होगी दोस्तों, ये K two C R two O seven जो प्लस सिक्स में वो प्लस थ्री के अंदर आएगा, एक जो सी आर है यानी कि प्लस सिक्स से प्लस थ्री में आने में तीन का जो है चेंज आया एक क्रोमियम के अंदर, तो दो क्रोमियम के अंदर कितने का चेंज आएगा, प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट की कमी आई है। तो वही है। अब बाकी हमें पता है कि जो आपका जो इक्विवेलेंट वेट है वो क्या होता है, मॉलिक्यूलर वेट बटे total number of oxidation number. तो यहाँ पर मॉलिक्यूलर वेट तो हम आसानी से निकाल पाएँगे और अपॉन सिक्स कर लेंगे, ठीक है। तो वो यहाँ पर एग्जैक्ट नंबर हमें पूछ नहीं रहा, हमें बस ये पूछ रहा है कि कितना होगा अपॉन में मॉलिक्यूलर वेट के। तो अपॉन में तो हमने देख लिया कि कितना हो रहा है, सिक्स हो रहा है, तो इसलिए ये राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर निकालने को बोलेगा तो हमें मॉलिक्यूलर वेट कैलकुलेट करने पड़ेगा K two C R two O seven का और उसके अपॉन में सिक्स करना पड़ेगा, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए oxidation state of chromium in K two C R two O seven, ठीक है। तो ये अभी वही जो मैंने बात की थी अभी ऊपर कि K two C R two O seven का जो है ऑक्सीडेशन स्टेट हमें निकालना पड़ेगा। इसका तो याद ही रह जाए तो ज़्यादा अच्छा है, आसानी से हम फटाफट कर पाएंगे, वरना कैलकुलेट भी बार बार जो है वो नहीं करा जा सकता है ना। बाकी निकालने में वही करना पड़ेगा, टू के पॉजिटिव का वन हो जाएगा वन, ठीक है। फिर आपके पास क्रोमियम को हमने टू माना है, एक्स माना है, तो इसलिए ये टू एक्स हो जाएगा, और ये ऑक्सीजन का हो जाएगा आपका कितना हो जाएगा, सात दूनी चौदह, ये हो जाएगा, क्योंकि माइनस के टू हो जाएगा ऑक्सीजन की, तो ये चौदह उधर जाके प्लस का चौदह हो जाएगा, और दो उसमें से माइनस चला गया तो बारह हो गया, तो टू एक्स बराबर हो गया प्लस के ट्वेल्व, तो एक्स के x equal to twelve by two यानी कि सिक्स। तो इस तरीके से प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट जो है इसमें शो करता है। वैसे भी आपको याद रखना है क्रोमियम की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है K two C R two O seven के अंदर वो प्लस सिक्स होती है। ओके, तो ये बाय हार्ट याद कर लीजिए। नेक्स्ट देखिए, the oxidation number of sulphur in S eight, S two, F two and H two S respectively are. तो यहाँ पर हमारे पास दो एलिमेंट दे रखे हैं, दो नहीं, यहाँ पर हमारे पास तीन एलिमेंट दे रखे हैं। एस, एस एट अलग है इसमें, S, S two F two अलग है और एस टू एस अलग है। तो एस एट तो आपका न्यूट्रल है, तो न्यूट्रल सबस्टांस के अंदर जीरो होती है, तो ये जीरो हो गया। एस टू एफ टू, तो यहाँ पर जितने एफ टू के ऊपर टू नेगेटिव चार्ज होगा तो अपॉन इंटू टू हो जाएगा, अपॉन में टू जाएगा तो ये टू बाई टू यानी कि प्लस वन। तो एस, एस के अंदर कितनी होगी सल्फर की, प्लस वन आएगी। और उसके बाद है एच टू एस, तो एच टू एस में आपका अगेन जो सल्फर है उसको एक्स मानेंगे और हाइड्रोजन टू यानी कि टू इंटू वन है ना, तो माइनस चला जाएगा, तो इसका मतलब माइनस के टू। तो कितना हो गया ये, एक का आ गया आपका जीरो, दूसरे का आ गया आपका, प्लस वन और तीसरा माइनस टू। तो ये किस में हो रहा है देखते हैं। तो यहाँ पर पहला ही ऑप्शन है उसके अंदर इस प्रकार से हो रहा है zero plus one and minus two, यही हो रहा था है ना। तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं आसानी से। नेक्स्ट देखिए, the highest number of molecule would be, तो यहाँ पर हम मॉलिक्यूल्स निकालने हैं कि हाईएस्ट नंबर ऑफ किस में होंगे। तो मॉलिक्यूल्स निकालने के लिए क्या करना पड़ता है दोस्तों, इसमें सिंपल सी बात है, जो उसका मॉलिक्यूलर वेट दिया हुआ है, जितना दिया हुआ है अपॉन, मतलब जितना दिया हुआ है, जैसे 28 ग्राम दिया हुआ है, अपॉन में करेंगे हम क्या, उसका मॉलिक्यूलर वेट निकालेंगे और इनटू उसको एवोगैड्रो जो नंबर है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे। एवोगैड्रो नंबर इसलिए क्योंकि पर मॉलिक्यूल उतने जो है एटम प्रेजेंट होंगे। यहाँ पर बात करें कि हाईएस्ट नंबर ऑफ मॉलिक्यूल किस में होंगे, तो अणुओं की संख्या ज्ञात करनी है। एवोगैड्रो नंबर कितना होता है याद कीजिए, zero point Six point zero two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कुछ चीज़ें अनुमान से भी करनी पड़ेगी इसके अंदर, क्योंकि आ, पहला वाला देखिए कि 28 ग्राम है और कार्बन मोनोऑक्साइड को कैलकुलेट करेंगे जब हम, तो कार्बन का होता है आपका 12 और ऑक्सीजन का 16, ठीक है। तो 16 और 12 30 हो गए, 28 हो गए, सॉरी अट्ठाईस, तो ये अट्ठाईस बटा अट्ठाईस वन हो गया, तो ये तो एवोगेड्रो नंबर के बराबर ही आ रहा है पहला वाला, ठीक है। सेकंड वाला जो है उसके अंदर हमें कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। थर्ड वाला देखिए forty six gram of C two O H five O H, जब हम इस C two H five O H का जो है मॉलिक्यूलर वेट कैलकुलेट करेंगे तो ये कितना आएगा, ये भी आपका फोर्टी सिक्स ही आएगा। तो forty six upon forty six again ये ये भी वन हो जाएगा, ये भी एवोगेड्रो नंबर के बराबर हो जाएगा। और लास्ट वाला जो है वो छत्तीस अपॉन एच टू ओ का कितना होता है अट्ठारह, और into six point zero two जो मैंने बताया एवोगेड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये दो हो जाएगा, और सिक्स पॉइंट जीरो टू से जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये twelve point zero four into ten की पावर ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। तो सबसे ज़्यादा यही वाला होगा, बाकी ये जो है अब ऊपर वाले पॉइंट्स के अंदर आएंगे, तो ये राइट आंसर होगा, ठीक है। सॉल्व देख लिए कुछ इस प्रकार से दोस्तों इसका सॉल्व होगा। ये जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल होते हैं ये पर मोल कितने होते हैं, six point zero two into ten के पावर ट्वेंटी थ्री, यानी कि एवोगेड्रो नंबर के बराबर। अब नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकालने हैं कि, तो उसके लिए मैंने बता दिया कि जो आपका दिया हुआ वेट है अपॉन मॉलिक्यूलर वेट जो कि अट्ठाईस ही है इसका, और अट्ठाईस ही ग्राम दिया हुआ है, और इंटू इसको करेंगे तो ये टोटल ये वन हो जाएगा, तो ये इतना ही रहेगा। इसके सेकंड वाले के अंदर ये लगभग थ्री पॉइंट वन के बराबर आ रहा है, पॉइंट में आ रहा है, क्योंकि नीचे बड़ी संख्या है ऊपर छोटी है, तो इसका मतलब है अगर हम कैलकुलेट नहीं भी करेंगे तो हमें ऑब्वियसली पता चल जाएगा कि ये पॉइंट में आ रहा है, तो इसका मतलब ये कम आएगा, है ना। और उसके बाद सेकंड वाले के अंदर हमने यहाँ पर अगेन देखा था कि इसका 46 ग्राम दिया हुआ और 46 ही इसका मॉलिक्यूलर वेट है, तो ये वन हो गया, तो इसका मतलब ये भी नहीं होने वाला। अब केवल लास्ट ही वाला बचा जिसके अंदर सीधा ये दो गुने के बराबर हो रहा है, तो ये 12 पॉइंट समथिंग हो रहा है, तो इसलिए सबसे ज़्यादा यही यहाँ पर हो गया, ठीक है। Consider the following ion, ionic reaction, यहाँ पर रिएक्शन दे रखी है दो चार, तो इसके अंदर क्या करना होगा, the molecular weight of K M N O four is one fifty eight, ये हम पहले ही देख चुके हैं। Its equivalent weight in acidic and neutral medium will be respectively. तो यहाँ पर अगेन वही क्वेश्चन पूछा हुआ है इन एसिडिक मीडियम, जो पहली वाली रिएक्शन है वो एसिडिक मीडियम की है, एच पॉजिटिव दिख रहा होगा आपको। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो M N O four negative है उसमें आपके ऑक्सीडेशन स्टेट सेवन रहती है, और एम एन टू पर आते हुए ये आपका हो जाएगा हाँ यहाँ पर एम एन टू पॉजिटिव दे ही रखा तो टू है, तो टोटल पाँच का जो है इसके अंदर चेंज आएगा। तो ये आप याद कर लीजिए कि एसिडिक मीडियम के अंदर के एम एन ओ फोर में जो ऑक्सीडेशन स्टेट है उसमें गिरावट आती है पाँच की। सेकंड, इसमें ये आपका न्यूट्रल मीडियम के अंदर दिख रहा है, तो न्यूट्रल मीडियम में यहाँ पर ये तो प्लस सेवन ही है और एम एन ओ टू में मैंने बताया था कितना होता है, प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, तो प्लस सेवन से प्लस फोर गया तो कितने का आएगा चेंज, तीन का आएगा, तो न्यूट्रल मीडियम में तीन, ठीक है। तो ये हो गया न्यूट्रल मीडियम के अंदर तीन। तो अब निकालना आसान है, जो इक्विवेलेंट वेट है वो कितना होता है, वन फिफ्टी एट है और उसके एक बार पाँच आएगा अपॉन में और एक बार तीन आएगा, तो जब पाँच आएगा तो ये कितना हो जाएगा, पाँच तीन पंद्रह और लगभग थर्टी वन पॉइंट समथिंग आ जाएगा। और जब अपॉन में थ्री आएगा तो कितना होगा, थ्री तीन पंजे पंद्रह और तीन दूनी छः, लगभग फिफ्टी टू पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है। तो देखिए आंसर किस में आ रहा है, तो देखिए यहाँ पर जो पहला ही आंसर है वो बिल्कुल ठीक है, थर्टी वन पॉइंट सिक्स जीरो हमारा पहला आ रहा है और सेकंड वाले का फिफ्टी टू पॉइंट सिक्स जीरो, ठीक है। निकालने के लिए मैंने बता दिया कि वही है प्रोसीजर, जो एसिडिक मीडियम है उसके अंदर हमने ऑक्सीडेशन नंबर में चेंज देखना है, तो वो M N O four two negative negative से एम एन टू पॉजिटिव के अंदर जाने पर पाँच का चेंज आएगा और न्यूट्रल मीडियम में केवल तीन जो है उसका चेंज आएगा। तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आपके पास the oxidation state of O यानी oxygen in O F two is, तो ये आसान है, ओ एफ टू का हमने पहले ही बात कर ली। देखिए बाकी जो कंपाउंड्स हैं उसमें ऑक्सीजन माइनस टू शो कर रहा है, लेकिन यहाँ पर प्लस टू शो कर रहा है, क्योंकि अगर हम इस ऑक्सीजन को माइनस एक्स मान लें और प्लस जो है टू इंटू क्या होगा फिर माइनस वन, क्योंकि फ्लोरीन का माइनस वन होता है, और जब हम उसको दूसरी साइड ले जाएंगे तो वो जाएगा प्लस के टू, है ना, क्योंकि टू इंटू वन टू हो गया। इसका मतलब यहाँ पर ओ एफ टू है उसके अंदर प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट ये शो करता है, जबकि बाकी जो एलिमेंट्स हैं ज़्यादातर उनमें हमने देखा है ये माइनस टू शो करता है, इसलिए राइट आंसर ये बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, match the list first with list second and correct the answer. यहाँ पर चार कंपाउंड हैं अगेन, तो इनकी हमें चारों की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है। तो अब तो निकालना आसान है। देखिए S four O six two negative का कैसे निकालेंगे, एस को हमने मान लिया एक्स, तो फोर एक्स हो जाएगा, और सिक्स ऑक्सीजन दे रखे हैं तो सिक्स इंटू टू यानी कि ट्वेल्व आपके ऑक्सीजन हो जाएंगे, और ये टोटल माइनस टू के बराबर है, तो छः ऑक्सीजन उधर जाके प्लस के हो जाएंगे और वो आपके घट दो में से घट के टेन हो जाएगा, तो टेन बाई फोर यानी कि टू पॉइंट फाइव। तो इसका मतलब इस वाले की टू पॉइंट फाइव है, तो वो कितना आ रहा है, थर्ड वाले में आ रहा है। फिर S two O three two negative के अंदर देखिए सल्फर को एक्स मान लिया, तो टू एक्स हो गया और तीन जो है ऑक्सीजन यानी कि छः हो गया और ये टोटल माइनस टू के बराबर है। तो अगेन वो उधर जाके प्लस के सिक्स होगा और चार हो जाएगा और दो एक्स ऑलरेडी है तो अपॉन टू यानी कि टू, तो प्लस टू होगा। तो S two O two negative का प्लस टू हो रहा है तो फोर में हो जाएगा। अगेन ऐसे ही P O four three negative, तो पी को मान लीजिए एक्स, ऑक्सीजन चार है, चार दूनी आठ हो जाएगा और टोटल माइनस थ्री के बराबर है, तो आठ को उधर ले जाएंगे तो प्लस के आठ हो जाएगा, तो माइनस के थ्री और प्लस के आठ ये प्लस के फाइव के बराबर होगा। तो प्लस के फाइव किस में दिख रहा है आपको, सेकंड वाले में दिख रहा है। और S O four three negative, यहाँ पर ये S O four two negative होगा, ठीक है, क्योंकि इसमें कुछ मिस्टेक है। तो यहाँ पर दोस्तों अगेन सल्फर को हमने एक्स मान लेना है, चार ऑक्सीजन है तो चार दूनी आठ हो जाएगा, ठीक है, तो माइनस के एट हो जाएगा, उधर ले आएंगे प्लस के एट, ये टोटल माइनस टू के बराबर है और इस तरीके से एक्स जो है वो प्लस सिक्स के बराबर आएगा। तो यहाँ पर ये राइट आंसर है। तो इस तरीके से हमें ये आसानी से हम इनका निकाल सकते हैं। अब हमें ये चीज़ आ चुकी है, ठीक है, ये कुछ इस प्रकार से ये आसानी से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, which of the following element does not form oxy acid, chlorine, nitrogen, sulphur and fluorine. तो जो ऑक्सी एसिड है वो कौन सा एलिमेंट्स फॉर्म नहीं करते हैं, तो वो जो फ्लोरीन है वो नहीं बनाते हैं ऑक्सी एसिड, क्योंकि जो ऑक्सी एसिड जो, जो बनाते हैं दोस्तों उसमें ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो ऋणात्मक शो होती है, है ना। आपने देखा होगा अभी हमने ऊपर पे बात की थी ऑक्सी एसिड की, तो वो जितनी भी ऑक्सी एसिड बन रहे हैं, जैसे आपके, जैसे कि हमने अभी S three P O, O two देखा था, वो फास्फोरस का था, ऐसी फ्लोरीन का भी बनेंगे, लेकिन उन सब में एक बात कॉमन होगी कि minus two oxidation state show करेगा। लेकिन यहाँ पर जो है वो कह रहा है कि कौन सा फॉर्म नहीं करता है, ठीक है, तो ये आपके फ्लोरीन ही होता है जो ऑक्सीजन के साथ जब उसका कंपाउंड बनता है, जैसे कि आपने देखा है कि इसके अंदर ओ एफ टू के अंदर, तो वहाँ पर वो किस कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर रहा था, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट, तो इसका मतलब ये ऑक्सी एसिड्स के अंदर नहीं होता है, ठीक है, तो इसलिए राइट आंसर डी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं next, which of the following compound the oxidation state of oxygen is plus two. तो अभी हमने ऊपर देखा है कि ओ एफ टू जो है उसके अंदर plus two oxidation state show करता है, तो ये आपको याद हो जाना चाहिए कि जो प्लस टू है वो ऑक्सीडेशन स्टेट किसमें, ओ एफ टू के अंदर शो करता है। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, अ, अगला है which of the following configuration the highest oxidation is achieved by. तो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट किस में अचीव होगी, देखिए कॉन्फ़िगरेशन को ध्यान से, तो यहाँ पर हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट उसमें अचीव होगी जिसमें कि सबसे ज़्यादा जो है जो है एलिमेंट्स को लेने की क्षमता होगी, ठीक है। तो देखिए अगर हम डी एट वाले को देखें, पहले वाले को, तो D eight S two, S में दो भर गए हैं और डी में भी एट इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी हैं, तो ये पॉसिबल नहीं है। बी वाले को देखिए, डी में फाइव है और एस में टू है, तो कितना होगा ये, ठीक है, हाँ, तो ये जो डी में फाइव और एस में टू है, आप ध्यान से याद कीजिए जो ऑक्सीडेशन नंबर है ये किसका आ रहा है यहाँ पर, किसका होगा ये, पाँच और दो सात, आउटर एलिमेंट्स में सात किसके होते हैं, थ्री डी सीरीज में याद कीजिए, ये होता है आपका एम एन यानी कि मैग्नीज पच्चीस, है ना। अगर हम एम एन पच्चीस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो उसमें हम एक चीज़ देखने को मिलेगी कि फोर एस में टू इलेक्ट्रॉन जाने के बाद थ्री डी में इसमें कितने बचते हैं, पाँच। तो ये जो D D five S two वाला जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आपका एम एन के साथ जो है मैच करता है, एम एन को शो करता है, और एम एन जो है वो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है, दैट इज़ प्लस सेवन, ठीक है। तो प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट इनमें वही शो करता है, बाकी इनमें से कोई भी प्लस सेवन शो नहीं करता है। आगे बढ़ते हैं next, oxidation state of C R in blue C R यानी कि क्रोमियम ऑक्साइड। तो क्रोमियम पेंटाऑक्साइड है ये, तो इसके अंदर सी आर की जो है वो कितनी हो जाएगी, माइनस के फाइव, ये अब देखिए यहाँ पर अगर हम इसको ध्यान से देखें तो इसमें अगर हम इसको डायरेक्ट निकालते हैं, देखिए chromium C R O five X को लेंगे और प्लस के हो जाएगा माइनस के टू इंटू फाइव और अपॉन इक्वल टू ज़ीरो, यानी कि ये हो जाना चाहिए प्लस के टेन। तो इसका मतलब एक्स की जो है वो टेन हो गई, तो ये तो गलत हो गया। ऑक्सीडेशन स्टेट एक्चुअली में जो क्रोमियम की सी आर ओ फाइव के अंदर होती है वो टेन होती ही नहीं है। तो इसका जो एक्सप्लेनेशन है वो कैसे होगा, हमें इसका स्ट्रक्चर देखना पड़ेगा। सी आर ओ फाइव स्ट्रक्चर अगर हम इसका देखेंगे तो ये इस प्रकार से होता है, एक डबल बॉन्ड से जुड़ा होता है ऑक्सीजन, बाकी जो है ऑक्सीजन पांच जो चार ऑक्सीजन है वो कुछ इस प्रकार से जुड़े होते हैं।
तो दोस्तों ये आपका परोक्साइड है। तो परोक्साइड के अंदर हमने पहले भी बात की कि जब परोक्साइड वाली स्थिति आएगी तो minus one oxidation state show करेगा। तो ये चार जो हैं ये परोक्साइड में है, ठीक है। तो हमने अभी बात की कि जो इसका जो स्ट्रक्चर है उसमें जो क्रोमियम है वो ये ये चार जो हैं ये परोक्साइड वाले हैं, ठीक है। तो चार जो ऑक्सीजन है इसमें ये परोक्साइड वाले हैं, तो परोक्साइड वाले जो ऑक्सीजन है उनकी माइनस वन रहेगी और ये ऊपर वाला जो ऑक्सीजन है दोस्तों ये प्लस टू पे माइनस टू जो यूजुअल होता है उसकी वही शो करेगा। तो बस इस वजह से इसका डिफरेंट हो जाएगा, क्योंकि चार जो है वो माइनस वन पे है तो फोर इंटू माइनस वन और बाकी जो बचा हुआ है वो एक ही ऑक्सीजन बचा हुआ है तो वो आपका माइनस टू पे रहेगा, तो उसको माइनस टू पे ही रहने दीजिए। तो इसका मतलब चार ये हो गए और माइनस के दो ये हो गए, तो चार और दो छः, तो माइनस के सिक्स उधर जाके प्लस के सिक्स हो जाएगा, तो प्लस के सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट ये शो करेगा C R O five, okay. इसलिए राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, in ion azide ion the oxidation number of nitrogen is. तो एजाइड जो आयन है उसके अंदर आपकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होती है नाइट्रोजन की। तो एजाइड आयन जो है वो किसको बोलते हैं, एजाइड आयन बोलिए या एजाइड एसिड को, जो एन थ्री एच ये आपका एजाइड आयन है। अब इसमें हमें निकालना है कि नाइट्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है, तो निकालने के लिए वही करेंगे, थ्री नाइट्रोजन को एक्स मान लेंगे तो ये हो जाएगा थ्री एक्स और प्लस कितना हो जाएगा ये वन, हाइड्रोजन की वन है और ये इक्वल टू ज़ीरो है ना, टोटल जीरो के बराबर हो जाएगा, तो एक्स बराबर हो जाएगा ये वन इधर चला जाएगा तो माइनस का वन और अपॉन में थ्री, तो माइनस के वन बाई थ्री किस में आ रहा है, ये ऑप्शन सी के अंदर आ रहा है, ठीक है। तो इसका याद रखना आपको कि एजाइड एजाइड जो आयन होता है वो आपका एन थ्री एच को कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं next, the oxidation state of nickel in N I C O four is. तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सी ओ यानी कि एक ऐसा न्यूट्रल लिगेंड है, न्यूट्रल लिगेंड का जीरो होता है, तो ये जीरो हो गया तो ये ऑब्वियसली पूरा पूरा जीरो हो जाएगा, तो ये डी राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है the oxidation number of carbon and nitrogen in C C S three N H two are respectively. तो सी एस थ्री के अंदर क्या होगा ऑक्सीडेशन नंबर, क्योंकि सी एस थ्री तो डायरेक्टली थ्री थ्री जो है वो हाइड्रोजन पे जो है पॉजिटिव हैं, तो दूसरी साइड जाके वो नेगेटिव हो जाएंगे, तो इसका मतलब माइनस के थ्री है हाइड्रोजन के ऊपर, सॉरी कार्बन के ऊपर। और एन एच टू में देखिए दो आपके पास प्लस वन प्लस वन आएंगे और वो दूसरी साइड जाके माइनस वन हो जाएंगे, तो ये आपका माइनस थ्री हो रहा है और ये माइनस टू हो रहा है। किस में हो रहा है, ऑप्शन फर्स्ट के अंदर, ठीक है। आसानी से आप निकाल सकते हैं इसको। चलिए आगे बढ़िए, equivalent weight of क्या है ये मैग्नीशियम सल्फेट, मैग्नीस सल्फेट या magnesium sulphate will be half of its molecular weight when it is oxidise to. तो हमने पहले भी बात की थी कि जो मॉलिक्यूलर वेट है उसका जब हाफ है अपॉन में टू कब आ रहा था, टू कब आएगा, जबकि आपके टोटल जो ऑक्सीडेशन नंबर चेंज है वो टू के बराबर होगा, है ना। M N S O four magnesium sulphate, इसके अंदर हम कितने की कमी करें कि वो मॉलिक्यूलर वेट का आधा हो जाए ऑक्सीडाइज करके। तो M N S O four जब चेंज होके एम एन ओ टू के अंदर चेंज होगा तो M N S O four जो है वहाँ पर जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो हो जाएगी आपका कितनी, प्लस टू, और एम एन ओ टू के अंदर कितनी हो रही है, दो दूनी चार, यानी कि प्लस फोर। तो टो, टो, टोटल टू का चेंज आ रहा है। तो इक्विवेलेंट वेट क्या होता है, molecular weight upon oxidation number में चेंज, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन नंबर में चेंज का आधा, समझ गए, तो वो आपके किस में हो रहा है, ऑप्शन डी के अंदर, ठीक है। इसको ध्यान से समझिए, जो इक्विवेलेंट वेट है वो क्या होता है, molecular weight upon oxidation number में चेंज। अब वो किसके अंदर आ रहा है, वो ऐसा चेंज दिखाना है हमें जिसमें कि अपॉन में टू आए, क्योंकि वो कह रहा है कि इक्विवेलेंट वेट जो मैग्नीशियम सल्फेट का वो हाफ कब हो जाएगा मॉलिक्यूलर वेट का, तो हाफ तो तभी होगा मॉलिक्यूलर वेट का जब अपॉन में टू आएगा, और अपॉन में टू कब आएगा जबकि उसके ऑक्सीडेशन नंबर में दो की कमी आएगी। तो वो कब आ रही है, जब एम एन ओ टू के अंदर वो चेंज होगा, तभी वो आपका प्लस टू से प्लस फोर में जाने पर दो की टोटल उसके अंदर चेंज आ रही है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, the equivalent weight of potassium permanganate in neutral और स्लाइटली एल्कलाइन मीडियम। तो फ्रेंड्स ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, अभी अभी हमने वो डिस्कस किया था कि जब हम एल्कलाइन मीडियम के अंदर उसको चेंज करके देखा तो ये हमने देखा कि तीन की जो है आपकी कमी आ रही है न्यूट्रल या स्लाइटली जो एल्कलाइन मीडियम के अंदर, है ना। तीन की कमी अभी अभी हमने देखी थी, तो तीन की कमी जब देखी तो अपॉन में तीन आ जाएगा, तो मॉलिक्यूलर वेट बाई थ्री, ठीक है। तो ये आपको याद ही रख लेना है कि जो पोटेशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर है न्यूट्रल और स्लाइटली एल्कलाइन मीडियम के अंदर थ्री का उसके अंदर चेंज आता है। इस प्रकार से रिएक्शन होती है, प्लस सेवन से प्लस फोर के अंदर ये जाता है और टोटल तीन की जो है वो कमी आने के कारण अपॉन में आ जाएगा आपका तीन। तो इसलिए जो इक्विवेलेंट वेट है वो अपॉन में तीन आने के कारण कितना आ जाएगा, वन बाय थ्री हो जाएगा मॉलिक्यूलर वेट के, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको। एसिडिक मीडियम में क्या था, नीचे पाँच था, ठीक है, ये भी याद रखना। आगे बढ़ते हैं next, oxidation number of iron in F E C O is, तो एफ ई सी ओ, तो सी ओ मैंने अभी पहले ही बताया आपको कि न्यूट्रल लिगेंड है तो इसका जीरो हो जाएगा, तो इसलिए टोटल जीरो हो जाएगा, इसलिए राइट आंसर फर्स्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, the oxidation number of underline element in the molecule और आयंस, तो ये जो अंडरलाइन किए हुए इनका निकालना है, एन ओ थ्री नेगेटिव में और एफ ई टू ओ इनके अंदर, तो निकाल सकते हैं आसानी से। जिसको जिसको अंडरलाइन किया उसको एक्स मान लीजिए, तो थ्री ऑक्सीजन एन ओ थ्री के अंदर देखिए सबसे पहले एन ओ थ्री नेगेटिव, तो तीन दूनी छः और एक नेगेटिव है तो आपका क्या हो जाएगा फाइव, तो इसका मतलब ये हो गया आपका प्लस फाइव। तो प्लस फाइव किस में दिख रहा है आपको, फर्स्ट वाले में ही दिख रहा है। उसके बाद एक और देखना पड़ेगा सेकंड वाला एफ टू ओ, तो एफ टू ओ के अंदर आपका ऑक्सीजन को एक्स एक्स मानेंगे तो ये माइनस के टू हो जाएगा और उधर जाके प्लस के टू, तो इसका मतलब प्लस के टू सेकंड वाले का। और एन टू ओ के अंदर यहाँ पर भी ये ऑक्सीजन को अगर हम इसको माइनस के टू मानेंगे तो प्लस के टू एन टू ओ, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो एन टू ओ है दोस्तों, इसमें हम इसको जब एक्स मानेंगे, ठीक है, और ये हो जाएगा आपका टू इंटू प्लस, ये एक्चुअली में यहाँ पर एन टू ओ जो होता है इसके अंदर ये plus two oxidation state show करता है। अब इसको जब दूसरी साइड ले जाएंगे तो ये आपका एक्स बराबर माइनस के टू हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से फाइव प्लस के फाइव प्लस के टू और थर्ड वाला ये माइनस के टू, ये किस में आ रहा है, ऑप्शन ए में, ठीक है। एन ओ थ्री नेगेटिव वाले में तो इसने दिखाया प्लस के फाइव, एफ टू ओ में दिखाया माइनस के टू, सॉरी प्लस के टू, और एन टू ओ में दिखाया माइनस के टू, ठीक है। तो यहाँ पर ए जो है यहाँ पर राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं next, which one of the following elements show maximum oxidation state of seventh जो ऑक्सीडेशन, एट जो है ऑक्सीडेशन स्टेट की बात कर रहे हैं। तो आयरन है इसमें, प्लेटिनम है, रुथेनियम है और सी, सीरम है, सीरियम है। तो कौन सा दिखाता है आपका मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट इसमें दिखाएगा रुथेनियम, क्योंकि ये किस में आता है आपका, ये किस में आता है, ये फोर डी जो सीरीज है उसके अंदर आता है रुथेनियम। इसका होता है आपका कितना होता है, फोर्टी फाइव होता है दोस्तों, और ये plus eight oxidation state show करता है, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट होती है रुथेनियम की और ऑस्मियम की, ठीक है। तो ruthenium and osmium has maximum oxidation state plus one. उसके बाद ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ निकेल निकालनी है तो ये तो जीरो हो जाएगा, मैंने पहले ही बता दिया आपको कि कार्बन मोनोऑक्साइड का जीरो होने के कारण ये जीरो होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following manganese is based, Oxide, which oxide of mag manganese is a base, कौन सा बेस है? M N O, M N O two, M N O three, M N two O seven. तो कौन सा है इसमें बेस? तो जो एम एन ओ वाला है मैंगनीज ऑक्साइड, ये एक बेस कहलाता है, ठीक है। बाकी ये जो ऊपर वाले हैं इनका भी याद रख लीजिए। जो M N two O seven वाला है इस ये आपका एसिडिक है, जो एम एम फोर वाला है वो उभयधर्मी है, यानी कि दोनों है, और एम एन ओ थ्री जिसमें कि आपका प्लस सिक्स है, ये ये भी एसिडिक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, main oxidation state of thorium is. तो थोरियम का जो मेन ऑक्सीडेशन, जो थोरियम है वो कहाँ, कौन से ब्लॉक का एलिमेंट है? या आपने देखा होगा कि जो अट्ठावन से लेकर इकहत्तर तक, यानी कि सीरम सीरियम से लेकर और ल्यूटेनियम तक तो आपके लैंथेनाइट हो गया, उसके बाद नब्बे से लेकर और एक सौ तीन तक, यानी कि थोरियम से लेकर और आपका कहाँ तक है वो एल एल आर लगभग एल लुब्रिक लुब्रिकेनियन कुछ ऐसा करके है, तो वहाँ तक आपका एक्टिनाइड्स होते हैं। तो जो एक्टिनाइड्स है उसका पहला ही एलिमेंट आपका थोरियम को याद रखना है, थोरियम। तो फ्रेंड्स थोरियम जो है उसके अंदर आप जानते हैं एक्टिनाइड सीरीज़ के अंदर फाइव एफ में इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं, और इसकी जो आउटर मोस्ट सेल है उसके अंदर अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को देखें तो सिक्स डी के अंदर दो जाएंगे और उसके बाद सेवन एस में सेवन एस में दो जाएंगे, फिर सिक्स डी में भी दो जाएंगे, नाइन्टी है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो टोटल जो है चार जो है आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन बचते हैं, तो चार इसकी मेन ऑक्सीडेशन स्टेट है, ठीक है। ऐसा इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है six five F zero six D zero seven S two seven S में टू और उसके बाद बचे हुए दो इलेक्ट्रॉन सिक्स डी में जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन इज. तो भाई इलेक्ट्रॉनिक जो थ्योरी है ऑक्सीडेशन रिडक्शन की, उसके अनुसार जो है हमने बात की थी कि अगर हम इलेक्ट्रॉन रिलीज होते हैं, जैसे कि कॉपर कॉपर टू पॉजिटिव में चेंज होता है, जिंक जिंक टू पॉजिटिव में, तो उस स्थिति में होता है ऑक्सीडेशन, क्योंकि ऑक्सीडेशन नंबर में इंक्रीज होता है। और अगर इलेक्ट्रॉन्स का एडिशन होता है तो उस स्थिति में होता है रिडक्शन। तो यहाँ पर बात हो रही है रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा ऑक्सीडेशन। देखिए यहाँ पर ये आपका सी यू से सी you to positive के अंदर चेंज हुआ तो ये ऑक्सीडेशन होगा, क्योंकि ऑक्सीडेशन नंबर चेंज हो गया, इलेक्ट्रॉन रिलीज हो गए। Highest oxidation state of actinide is, तो एक्टिनाइड की जो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट है ये आपको पता होनी चाहिए कि प्लस सेवन जो है ऑक्सीडेशन स्टेट वो हाईएस्ट शो करता है, ओके, क्योंकि जो है फाइव एफ में इसमें जो है आउटर इलेक्ट्रॉन्स भरे जाते हैं, ओके। नेक्स्ट देखिए, in sodium nitro prusside is, तो इसके अंदर भी हमें अगेन देखना है कि क्या सही है स्टेटमेंट। पहला देखिए, oxidation state of F E is plus two, This has N O positive as a ligand, both one and two are correct, none of these. तो यहाँ पर देखिए ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होती है, N A to F E. अगर हम इसको कॉम्प्लेक्स को तोड़ें तो ये एन ए टू पॉजिटिव और ये पूरा का पूरा जो कॉम्प्लेक्स है ये टू नेगेटिव हो जाएगा। तो उस हिसाब से सी एन का माइनस वन होता है तो पाँच इंटू माइनस वन यानी कि माइनस फाइव और एन ओ का प्लस वन, तो कितना हो गया प्लस टू एक्स, क्योंकि F E two, two into one हो जाएगा और एक्स हाँ माइनस फाइव ना, माइनस फाइव प्लस वन, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर एन टू यानी कि दो आपके नाइट्रोजन है तो टू इंटू वन हो जाएगा। उसके बाद एफ ई, एफ ई को हमने एक्स मान लिया, ठीक है, और सी एन यानी कि साइनाइड, तो पाँच इंटू माइनस वन साइनाइड का हो गया, और एन ओ यानी कि वन हो गया, प्लस वन सॉरी, और इक्वल टू ज़ीरो के बराबर होगा। तो दो यहाँ पर है, टू इंटू वन टू हो गया और ये हो गया तो टोटल तीन हो गया, और पाँच इंटू माइनस वन था तो ये हो गया आपका माइनस के फाइव, तो पाँच में से तीन गया दो, तो प्लस के टू ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर रहा है ये ऑक्सी एफ ई, तो ये बिल्कुल ठीक है, फर्स्ट बिल्कुल ठीक है। और दिस इज है N O positive as a ligand, तो बिल्कुल ये भी ठीक है, एन ओ पॉजिटिव यहाँ पर एज ए लिगेंड काम कर रहा है, तो इसका मतलब सी ऑप्शन सही है, ये आप अपने आप में सारे सही हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स इतना ही है इस वीडियो के अंदर, और बाकी आगे आने वाले जो वीडियोस हैं उसके अंदर हम और जो है क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आप practice करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा जो ऑक्सीडेशन नंबर है उसको निकालिए, ज़्यादा से ज़्यादा एलिमेंट्स के, ठीक है। और जो आपका एक्सेप्शनल वाले जो एलिमेंट्स हैं या जिनका स्ट्रक्चर से पता करना होता है तो वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो इतने काफ़ी है इस वीडियो के अंदर। Thank you so much.